अपनी फिटनेस के लिए एक छोटा सा स्टेप, सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा।
Hi guys, welcome to unlearn with M G. हम लोगों ने आपसे एक सवाल पूछा था कि क्या immunity और exercise का कोई कनेक्शन है, राइट? क्या exercise करने से immunity में कोई फ़र्क पड़ता है? तो हमें बहुत सारे लोगों के जवाब आए हमने इस पोल में, तो बहुत सारे लोगों ने इसका जवाब दिया है और इसका सही जवाब है जी हाँ। ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा इसमें रिलेशन है कि आप जब exercise करते हैं आपकी immunity बेटर होती है। You know एक रिसर्च पेपर है अपैलेशियन स्टेट यूनिवर्सिटी और यूनिवर्सिटी ऑफ नॉर्थ कैरोलिना, उनमें uh, एक रिसर्च हुई है करीब करीब थाउजेंड लोगों के ऊपर, राइट, जिनमें uh, ये रिसर्च में क्या पाया गया है कि जो वन थाउजेंड लोग uh, की जो ये स्टडी है इसमें uh, उन लोगों की स्टडी की है कि जो पाँच दिन से ज़्यादा वर्कआउट कर रहे हैं और कुछ लोग जो हैं जो सिर्फ एक दिन या you know कोई भी दिन वर्कआउट नहीं कर रहे हैं। तो इनके बीच में जो कंपैरिजन है वो इसमें बताई गई है कि जो लोग पाँच दिन या उससे ज़्यादा वर्कआउट कर रहे हैं, करीब करीब पाँच दिन पकड़ लो, उनमें कॉमन कफ एंड कोल्ड, खांसी सर्दी हो गई, खांसी हो गई, आपका रनिंग नोज़ है या ब्लॉक नोज़ है, ऐसी कोई भी जो समस्या जो normal day to day life में हमें immunity की वजह से हो रही है, वो इनमें तैंतालीस परसेंट डाउन है, मतलब नहीं होती इनको, राइट। एक दिन वर्कआउट कर रहे हैं या एक दिन से कम वर्कआउट कर रहे हैं, यानी कि एकदम सेडेंट्री है, उनमें ये चीज़ ज़्यादा पाई गई है, राइट। दूसरी एक रिसर्च पेपर में ये बताया गया है, पी एम सी में ये पब्लिश हुई है, उसकी लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, आप जाके चेक कर सकते हैं कि इसके अनुसार एरोबिक एक्सरसाइजेस यानी कि कार्डियो एक्सरसाइजेस जो होती है जिसमें कार्डियो इन्वॉल्व होता है, राइट, उन एक्सरसाइज करने से आपकी जो लिम्फोसाइट्स है बॉडी में, लिम्फोसाइट्स क्या होता है, एक टाइप का वाइट ब्लड सेल होता है जो immunity के लिए बेटर होता है, जो भी आपका इन्फेक्शन है उसको फाइट करने के लिए ये वाइट ब्लड सेल्स लिम्फोसाइट्स बहुत ही कारगर होते हैं। इनका काम ही होता है कि इन्फेक्शन को बाहर कर दे। उनका जो प्रोडक्शन है, उनकी जो एक्टिविटी है वो बहुत बेटर हुई है, ज़्यादा हुई है। अब हम चलते हैं कि आयुर्वेदा में क्या कहा है। सो आयुर्वेदा में भी यही कहा गया है कि व्यायाम यानी कि exercise करने से आपकी जो गट की एनर्जी है, जो अग्नि है, वो ज़्यादा बेटर तरीके से काम करती है। उससे क्या होगा कि आपका डाइजेशन बेटर होगा, आपकी मेंटल वेलनेस के लिए भी आयुर्वेदा में ये कहा गया है कि exercise बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये दोनों तरीके से आप अपनी एक्सरसाइजेस से आप आप फिजिकली भी फिट हो सकते हैं और मेंटली भी फिट हो सकते हैं।
तो अगर आप मेंटली और फिजिकली फिट हैं तो कोई भी रोग आपके नज़दीक नहीं आएगा। इसका मतलब है कि आपकी immunity बेटर होगी, तभी ही कोई भी रोग आपके पास नहीं आएगा, राइट। तो इससे हमें क्या पता चलता है कि डेफिनेटली एटलीस्ट पाँच दिन आप हल्का फुल्का वर्कआउट करिए, राइट। आप वॉकिंग कर सकते हैं, जॉगिंग कर सकते हैं, योगा कर सकते हैं, प्राणायाम कर सकते हैं, आप कोई भी टाइप का जुम्बा डांस, आपको जो पसंद हो, लेकिन पाँच दिन एटलीस्ट थर्टी मिनट्स आप वर्कआउट करें तो आपकी immunity बेटर होगी और आप इन सारे रोगों से मुक्त होंगे, राइट। सो आप हमें कमेंट्स सेक्शन में बताइए आपको किस टाइप के वर्कआउट पसंद है। अगर आपको वर्कआउट, हमारी बहुत सारी सीरीज़ है, आप उसको देख के भी वर्कआउट कर सकते हैं, specially H I I T home workouts आप डेफिनेटली कर सकते हैं। तो एक्सरसाइज करिए, फिट रहिए और रोग प्रतिकारक शक्ति यानी कि immunity बढ़ाइए। Thank you so much. I will see you in the next episode of Unlearn with M G.